नमस्कार, ग्लिब्स डॉट इन में आपका स्वागत है और मैं हूं आनंद। छत्तीसगढ़ प्रदेश में भाजपा द्वारा जनसंपर्क पदयात्रा जोर शोर से जारी है। राजिम विधानसभा में जब जनसंपर्क पदयात्रा सूखाग्रस्त क्षेत्र में पहुंची तो क्या हुआ, देखिए गरियाबंद से शेख इमरान की इस रिपोर्ट में। सत्ताधारी भाजपा द्वारा चौथी पारी की तैयारी के लिए जनसंपर्क पदयात्रा निकाल गांव-गांव पहुंचकर आप जनता से संवाद करने में जुटी है। बात करें राजिम विधानसभा की तो 11 मार्च से शुरू हुई राजिम विधानसभा के विधायक के नेतृत्व में सैकड़ों भाजपा कार्यकर्ताओं के साथ चिलचिलाती धूप में निकाली गई पदयात्रा फिंगेश्वर ब्लॉक मुख्यालय के सूखा नदी तट से लगे 18 गांव पहुंची, जहां के किसान मानसून वर्षा पर आश्रित होकर कृषि करते हैं। लेकिन बीते वर्ष वर्षा नहीं होने से सूखे ग्रस्त की मार से किसानों के माथे पर चिंता की लकीरें पहले से छाई हैं। जनसंपर्क पदयात्रा ग्राम पंचायत तरगुंजा पहुंची, जहां एक सभा का आयोजन किया गया और विधायक सहित भाजपा नेताओं ने सरकार की योजनाओं के बारे में अपना उद्बोधन शुरू किया। सभा में आम जनता और भाजपा कार्यकर्ता ज्यादा नजर आ रहे थे। इतने में ही कुछ किसान बांध निर्माण को लेकर सवाल पूछने लगे तो कुछ देर के लिए अफरा तफरी ही मच गई। ये हालात इसलिए पैदा हुए क्योंकि सूखा नदी के उस पार 18 गांव सूखाग्रस्त की चपेट में हैं। किसान फसल नहीं बेच पाए, अधिकांश किसान कर्ज में डूबे हैं। यही वजह थी कि सभा स्थल में ग्रामीणों की संख्या कम रही और कार्यकर्ताओं की ज्यादा।
भारतीय जनता पार्टी द्वारा जनसंपर्क पद यात्रा निकाला जा रहा है और राजिम विधानसभा में राजिम विधायक संतोष उपाध्याय के नेतृत्व में जनसंपर्क पद यात्रा निकाला गया, जो उस, उस 18 गांव पहुंची है जहां पहले से ही सूखाग्रस्त की चिंता से किसान परेशान है। जी हां, सूखाग्रस्त समस्या को लेकर लगातार 18 गांव के किसान प्रदेश के मुखिया तक अपनी समस्या पहुंचा चुकी है। 18 गांव के किसानों का सिर्फ एक ही मांग है कि उस उनके जो क्षेत्र है उनको सिंचित करने के लिए उस गांव में स्थित गोड़ेला बांध को बनाया जाए। गोड़ेला बांध बनने से 18 गांव में सिंचाई का साधन बन पाएगा और सूखाग्रस्त जो गांव है वो सूखाग्रस्त से मुक्ति उसको मिल सक मिल सकती है।
हमने कुछ किसानों से बात की तो किसानों ने बताया, अगर गोडेला बांध को बना दिया जाए तो 18 गांवों के लिए जीवनदायिनी साबित होगा।
सबसे बड़े बांधक समस्या है उनमें गांव के सिंचाई भी हो सकते, बाहर गांव के भी हो सकते, एक खैजिटी आस पास वो में जा सकते पानी है और जात रही से जब से पानी वो फूटे बांधा है जब से वो सिंचाई के एच नहीं हुआ।
क्या नाम है बांध?
अट्ठारह गांव मिल के फिर ओकर रह करे रहे, मतलब आंदोलन कर रहे ओकर तहसील में गए रहे, वो है धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, तब वो कुछ सुनाई नहीं होइस न फसल के तभी तक आबे नहीं करे।
मुआवजा आप लोग के
धान तो पाकते नहीं हमारे गांव में, तले तो अंकाल घोषित करबो करे हो, करे च नहीं कहा थे, कोनो कहा थे सुनती में। अब काय समर्थन ओला बलाल के रहनते नहीं आओ का जैसे घोंकरे से ती आदमी मन बहुत झन नहीं बैठी ओकर सुनबे नहीं करत रही। पूछना नहीं जी ये संतोष करा। और बांधक समस्या गांव भी में से पिए खाए बर नहीं मिले तो ये तो अभी इच्छे हो गई इसमें देखे रुको रुको बाद में बोलो नहीं की तो बाद में वो काला बोलते रेंग दिन सीधा।
मतलब गांव वाला मन नाराज है पूरा।
गोड़ेला बांध फूटे हे, पंद्रह सोलह साल होवत हे, ओकरे समस्या बर सब बताथन अउ आथे ते माला ते कुछ नहीं बता देबो देबो कि कथे पैसा कौड़ी कुछ नहीं दे न ओकर कुछ योजना नहीं बनावत हे। और वही बांधा बर तो बोलिन हे देबो की किही से बनाबो की के अब
का किस
चलो आपका नाम।
अब बनाही धोनी तेलू ही जाने।
क्या नाम है दाई?
राजिम विधानसभा के विधायक संतोष उपाध्याय ने कहा कि इस संबंध में अधिकारियों की बैठक लेंगे और जल्द बांध बनाने की बात कही।
देखिए, आज मेरी जानकारी में तो पहले थी, लगातार प्रयासरत है। यहाँ एक गोड़ेला बांध है जिसमें नाला क्लोजर हमेशा टूट जा रहा है। मैं इस हफ्ते के अंदर अधिकारियों से बैठक लूँगा और कहाँ क्या चीज़ की कमी है, किस आवश्यकता है, उसके लिए माननीय बृजमोहन जी से बात करके सिंचाई की प्राथमिकता पूरे प्रदेश में भा-, भारतीय जनता पार्टी सरकार की। माननीय मुख्यमंत्री जी ने कृषि के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा बजट दिया है, शिक्षा के बाद कृषि के बजट हुआ है। और मेरा भी सात करोड़ रुपया करीब बघनी डाइवर्सन में जो अलग अलग कैनाल है जहाँ से पानी नहीं पल पाता था, उसका भी टेंडर हो गया है। ये अट्ठारह गाँव के प्रति चिंता जो बनी हुई है, मुझको लगता है हमारे रहते रहते में हम सब ये पूरा कर लेंगे, जिससे लगेगा, अ, लोगों को कि, अ, सरकार काम कर रही है और बरसों से जो योजनाएं अधूरी पड़ी हैं उसके लिए, अ, माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह जी और यहाँ के जन नेता सब मिलकर काम करेंगे और बहुत शीघ्र ये काम हो जाएगा। किसान हैं तो हम लोग हैं और अन्नदाता के लिए हर प्रकार की परेशानियों के लिए हम खड़े होकर काम करेंगे।
वहीं जनसंपर्क पदयात्रा को लेकर विधायक ने ऐसा कहा, जनता के बीच हम कमियों को पूछ रहे हैं और मांगों को स्वीकार कर रहे हैं। विधायक ने कहा कि चौथी बार प्रदेश में भाजपा की सरकार बनाने कोई ताकत रोक नहीं सकती। बहरहाल ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, क्योंकि फैसला जनता के हाथों में होता है।
कोई शिकायत नहीं है। और सबसे बड़ी बात है, भारतीय जनता पार्टी के डॉक्टर रमन सिंह जी ने कहा है, संगठन ने कहा है, आप अपनी कमी पूछिए, आज तक इस सत्तर सालों में किसी सरकार ने अपनी कमी नहीं पूछी। हम अपनी कमी पूछ रहे हैं, बता रहे हैं, तुरंत स्वीकृत कर रहे हैं। और ऐसा लगता है लोगों को कि हमारे परिवार के लोग आए हैं, हमारी बात को सुन रहे हैं, हम जो भूल गए हैं उस बातों को खुद याद दिलाते हैं। तो जनता में बहुत उत्साह है और चौथी बार सरकार बनने मुझको नहीं लगता कोई रोकने की ताकत है।
राजिम विधानसभा के विधायक संतोष उपाध्याय ने ये कहा है कि गोड़ेला बांध को जल्द बनाया जाएगा। इस समस्या को लेकर वे प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह तक जाएंगे और इस समस्या को जल्द से जल्द निराकरण करने की बात संतोष उपाध्याय द्वारा की, किया गया है। हालांकि जो 18 गांव के जो किसान है वो लगातार धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, आंदोलन कर रहे हैं और ये मांग वो कर रहे हैं क्योंकि इस साल जो वो फसल भी नहीं बेच पाए हैं। स्थिति तो यह रही कि 18 गांव के किसान जो है भूखे की मार झेल रहे हैं। देखने होगा कि क्या गोड़ेला बांध को बनाया जाएगा, क्योंकि सामने 2018 विधानसभा चुनाव है। क्या चुनाव से पहले इस समस्या को दूर किया जाएगा या फिर चुनावी मुद्दा इस समस्या को बनाया जाएगा, ये देखने वाली दिलचस्प बात है। Glibs डॉट इन के लिए कैमरामैन लक्ष्मी शंकर के साथ शेख इमरान, गरियाबंद। Glibs डॉट इन में खबरों का सिलसिला लगातार जारी है।
For more information, log on to www.glibs.in.